हेलो दोस्तों तो फिर से स्वागत है आपका अपने चैनल Super Plumbing के ऊपर। आज देख सकते हैं आप ये FLASH TANK है। ये हम क्या करेंगे, FLASH TANK को चेंज करने का सिस्टम आज देखेंगे। अंदर का साइफन पूरी तरीके से ये ख़राब हो चुका है, तो चलिए चेक करते हैं। सबसे पहले हमें जो FLASH TANK होता है उसके नीचे से हमें चेक नट को ओपन करना है। अब यहाँ पे ओल्ड जो FLASH TANK था उसका बेंड और ये पाइप अच्छा था, इसलिए हम वो चेंज नहीं करेंगे। जैसे रिमूव करें थोड़ा सा पुश करके हमें FLASH TANK को करना है। ये रहे उसके पीछे के क्लैम्प, जस्ट जैसे टीवी के क्लैंप आते हैं उसी तरीके से क्लैंप है, ये बस वहाँ पे होल्ड होता है। ये रहा हमारा जुना
लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Yeah!
ये हमारे टेपू भाई है जो आज हमारा प्रोडक्ट जो है यहाँ पे इस्तेमाल कर रहे हैं। ये रहा FLASH TANK का जो मेन प्रॉब्लम था साइफन साइड। तो चलिए अभी हम FLASH TANK को वहाँ पे हुक में अटकाएंगे। बहुत सिंपली प्रोसेस है दोस्तों। तो इस तरीके से बस हमें क्या करना है, जो नया वाला FLASH TANK है ओल्ड वाले क्लैम्प पे बस हमें हुक को अटकाना है। थोड़ा सा प्रॉब्लम आएगा बट ये देख सकते हैं आप, एक खटके में आपको ये दिखाई देगा। ये थोड़ा पुश किए, ये देख सकते हैं आप। तो इस तरीके से जो है हम जो है पुराना जो FLASH TANK है एज it is जगह पे जो है हम इसको फिट करने वाले हैं। यहाँ पे देख सकते हैं। अब इसे क्या करेंगे, नीचे से हमें वापस से पाइप थोड़ा पुश करके वहाँ पे फिट करना है। जैसे हमने उसे निकाला था बस वैसे ही फिट करेंगे। उसके बाद ये चेक नट वापस से हमें क्या करना है, वहाँ पे थ्रेड में कसना है अच्छे से। तो चलिए अब हम टेस्ट भी करके चेक करते हैं कि ये ठीक से बहता है कि नहीं। अगर अंदर से थोड़ा हाथ लगा के जो टैंक निप्पल हम लगाते हैं वैसे ही लगाएंगे। यहाँ पे टेफ्लॉन की ज़रूरत नहीं है, अगर पानी लीकेज होगा तो हमें टेफ्लॉन भी इस्तेमाल करना पड़ेगा। ये रहा हमारा इनर जो पॉइंट होता है जहाँ से पानी FLASH TANK में इन होने वाला है, वहाँ पे हम क्या करेंगे, ये कनेक्शन पाइप के नट जो है जिसे हम नॉन रिटर्न वाल जो फुटबॉल होता है FLASH TANK का, उससे हम कनेक्ट करेंगे। इसका पूरा वीडियो जो अंदर की सेटिंग का हम फिर से बनाएंगे। तो इस तरीके से जो है अभी हम यहाँ पे टेस्टिंग करेंगे। देख सकते हैं अभी ये पूरी तरीके से पानी जो है FLASH TANK में जा रहा है। तो चलिए हम फ्लश करके भी एक बार ट्रायल लेते हैं। ये हमारा एंगल कॉक है, यहाँ से जो है कनेक्शन होते हुए FLASH TANK के अंदर पानी जो है जा रहा है। ये फुटबॉल जो है ये इस, ये मेन प्रोसेस करता है दोस्तों। ये जैसे अप होता है तो वहाँ पे पानी ऑटोमेटिक आना बंद हो जाता है। तो चलिए अभी हम FLASH TANK को पूरा फिल करते हैं और लीकेज और लास्ट फाइनल टेस्टिंग करते हैं। तो बस इतना ध्यान रहे, ओल्ड वाला और FLASH TANK जो है और नया वाला FLASH TANK, अ, साइज़ सेम होना चाहिए टेन लीटर में, तभी ये फिक्स उसी जगह पे बैठेगा। चलिए फ्लश करके अभी हम देखते हैं, ये पूरी तरीके से फिल हो गया है। आप देख सकते हैं मैं यहाँ पे थोड़ा सा पुश करता हूँ नीचे तो पानी आता है और छोड़ने के बाद ऑटोमेटिक ये बंद हो रहा है। तो इसका पूरा प्रोसेस हम पूरी तरीके से फिर एक बार देखने वाले हैं। चलिए फ्लश करके एक बार ट्रायल लेते हैं। तो ये रहा हमारा FLASH TANK।
तो देख सकते हैं दोस्तों, ये पूरी तरीके से सक्सेस हो गया है, यहाँ पे लीकेज भी नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, ये फाइनल फिटिंग सक्सेस हो गई है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो यहाँ पे चेक किया हमने तो पानी भी यहाँ पे लीकेज नहीं हो रहा है। तो नीचे की वाटी जो है हम क्या करेंगे, ऊपर का कैप अब फिक्स कर देंगे। तो इस तरीके से जो दोस्तों हमने old FLASH TANK को चेंज करेंगे, हम वहाँ पे एज it is जगह पे new FLASH TANK फिट किया है। तो अगर इसके रिलेटेड कोई क्वेश्चन होगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। चलिए अब हम ढक्कन लगाएंगे। तो ज़्यादा चेंजेस हमने नहीं किए इसके अंदर, सिर्फ बाकी की है वैसी फिटिंग रख दी है, खाली FLASH TANK को FLASH TANK हमने चेंज किया है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। जय हिंद।